जहाँ पर इस प्रकार उत्पत्ति 19 उसकी 17 आयत, जहाँ पर इस प्रकार लिखा है, और ऐसा हुआ कि जब उन्होंने उनको बाहर निकाला तब कहा, अपना प्राण लेकर भाग जा, पीछे की ओर न ताकना और तराई भर में न ठहरना, उस पहाड़ पर भाग जाना, नहीं तो तू भी भस्म हो जाएगा। हालेलुया। सचमुच प्रभु का धन्यवाद है आज के वर्ड के लिए। और मैं आशा करती हूँ जिस प्रकार ये वर्ड ने मुझसे बात करी है वो आप सबसे भी बात करेगा। आइए आज के वर्ड में जाते हैं और मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ कि इस वर्ड ने मुझसे किस प्रकार बात करी है। हम सभी सदोम और अमोरा के बारे में जानते हैं कि ये एक ऐसी सिटीज थी पुराने समय में जिनको परमेश्वर ने आग के द्वारा नष्ट करा था। स्वर्ग से प्रभु ने गंधक पर बरसाए थे, आग बरसाई थी और इन दोनों सिटीज का विनाश किया था, क्योंकि इनमें पाप इतना ज्यादा बढ़ गया था, इतना ज्यादा बढ़ गया था कि परमेश्वर को यहाँ के लोगों के ऊपर गुस्सा आया और उनको फाइनली इसको खत्म करना पड़ा, वरना पाप एक एक्सट्रीम लेवल पर पहुँच गया था जिससे परमेश्वर बहुत ज्यादा दुखी थे, इसलिए उन्होंने इसका नष्ट इसको नष्ट कर दिया। और इसके कुछ पहले अध्यायों में भी हम पढ़ते हैं कि जो लूत की फैमिली है, लूत नामक जो व्यक्ति है जो अब्राहम के साथ आया था जब अब्राहम ने अपना देश छोड़ा था और वो कनान की जर्नी पर निकले थे, तो लूत के साथ में आया था, सॉरी अब्राहम लूत के साथ, अ, अब्राहम के साथ में लूत आया था। और जो लूत की फैमिली है वो सदोम और अमोरा वाले पार्ट में रहती थी। और हम देखते हैं कि जब इन इन सिटीज का विनाश होने पर था और ये सिटी को प्रभु नष्ट करने पर थे, तो अब्राहम प्रभु से रिक्वेस्ट करते हैं कि प्रभु वहाँ पे अगर थोड़े भी लोग हो, पहले वो थोड़ी पहले वो ज्यादा लोगों से स्टार्ट करते हो कि प्रभु अगर इतने लोग हो तो आप बचा लेना, उस सिटी के लोगों को बख्श देना, मत विनाश करना उनका। ऐसे करते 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 वो कम लोगों पर आ जाते हैं और प्रभु प्रभु अब्राहम से इतना ज्यादा प्रेम करते हैं कि वो उनकी बात को मान लेते हैं, उन पे बिना क्रोध करे वो मान लेते हैं। और फाइनली वो दिन आ जाता है जब इन दोनों सिटीज का विनाश करना होता है और दो दूत आते हैं जो सदोम और अमोरा में आते हैं और लूत के पास आते हैं और उसे कहते हैं कि अब तुम्हें यहाँ से जाना होगा, तुम्हें यहाँ से जाना होगा, क्योंकि हमें इन जगह को नष्ट करना है और क्योंकि तुम धर्मी हो इसीलिए हम तुम्हारे कारण इस जगह को नष्ट नहीं कर सकते, तुम्हें यहाँ से जाना होगा, तुम्हारे रहते हम ऐसा नहीं कर सकते। और हम देखते हैं कि जब दूत अब्राहम को ये दूत लूत को ये बोल कर चले जाते हैं, लूत तब भी लेट कर रहा होता है। लूत की जो फैमिली है, उसकी वाइफ, उसकी बेटियाँ लेट कर रही होती है चीजों में कि नहीं, हो सकता है अगर हम सोचे आज के हिसाब से तो जब हमें कहीं जाना होता है तो जनरली घर में जो लेडी होती है उन्हें उन्हें लेट होता है ना, हम एंड टाइम तक पैकिंग करते रहते हैं, हम एंड टाइम तक कभी चार्जर रह जाता है, कभी अगर घर में बच्चे हैं तो दूध की बोतल रह जाती है, उनके खाने का सामान रह जाता है, कई बार हमारी कोई पर्सनल चीजें रह जाती है। हम एंड टाइम तक चीजों को करते रहते हैं ना, हमें कहीं जाना है, हमें पैकिंग करने में समय चाहिए होता है। वैसे यहाँ पे लूत की फैमिली में भी हो रहा है कि उन्हें यहाँ से जाने बोला है क्योंकि वो जगह खत्म होने वाली है, लेकिन तब भी हो सकता है वो पैकिंग में लगा कि नहीं ये रह गया, वो रह गया, ये भी तो लेना है, वो भी तो लेना है। लेकिन फाइनली दूत आते हैं और कहते हैं कि अब तो बहुत हो गया, अब बहुत लेट हो रहा है, अब हम और नहीं रुक सकते। और उनकी फैमिली के लोगों का हाथ पकड़ते हैं, यानी कि लूत के फैमिली के लोगों का हाथ पकड़ते हैं वो दूत, और उन चारों को बाहर कर देते हैं वहाँ से कि अब तो तुम निकलो, क्योंकि क्योंकि तुम्हारे कारण हम और नहीं रुक सकते, अब हमको खत्म करना पड़ेगा इस जगह को। और हम यहाँ बात करेंगे लूत की पत्नी के विषय में। और आज का हमारा टॉपिक भी यही है कि हमें पीछे की ओर मुड़कर नहीं देखना है। हमारा टॉपिक है कि हमें पीछे की ओर मुड़कर नहीं देखना है, चाहे सिचुएशन कुछ भी हो। यहाँ पे लूत की पत्नी को मना किया था, ये साफ, जैसे कि हमने वर्स में पढ़ा कि जो दूत थे उन्होंने साफ मना करा था लूत को कि तुम में से किसी को भी पीछे की ओर मुड़कर नहीं देखना है, अगर तुमने मुड़ के देखा तुम खत्म हो जाओगे। और पता नहीं लूत की पत्नी ने क्या सोचा, हो सकता है म- अगर हम सो- सोचे तो हो सकता है उसकी कोई चीज रह गई हो, वो सोच रही हो मैं एक बार पीछे मुड़ के देख लूँ मेरे फ्रेंड्स को, हो सकता है वो सोच रही हो कि मैं अपने घर को देख लूँ, हो सकता है वो सोच रही हो मैं अपनी सिटी को देख लूँ, मैं जहाँ रहती हूँ उस जगह को देख लूँ, हो सकता है उसकी कोई चीज छूट गई हो, वो चीज के लिए वो पीछे मुड़ के देखी हो, या उसका मन लगा हुआ था जहाँ हमारा अ, एक बाइबल हमें वर्स बताती है ना, जहाँ हमारा धन होता है वहाँ हमारा मन लगा होता है। कुछ वही बात थी कि उसका सारी चीजें जहाँ पर रखी हुई थी उसका मन वहाँ लगा हुआ था, इसीलिए उसने पीछे पलट के देख लिया। और जैसे ही उसने पीछे पलट के देखा, वो एक नमक का खंभा बन जाती है, एक नमक का खंभा बन जाती है। एक नमक के खंभे के बारे में हमने सुना है? एक नमक का खंभा कभी किसी काम आता है क्या? हमने कभी सुना है कि नहीं वो नमक का खंभा तो बड़ा फेमस है, अरे वो इतना यूज में आता है, वो इतना सुंदर है, वो इतना अच्छा है, दूर दूर से लोग उस नमक के खंभे को देखने आते हैं। क्या हमने किसी ऐसे नमक के खंभे के बारे में सुना है क्या? नहीं सुना है ना।
लूत की पत्नी का एक डिसीजन उसे एक नमक के ढेर में तब्दील कर गया। आज हमें भी सोचने की जरूरत है कि हमारी लाइफ के डिसीजन क्या है। आज हमें भी सोचने की जरूरत है कहीं हम भी अपने अपने पास्ट की चीजों को लेकर, अपनी चीजों को लेकर हम बार-बार पीछे पलट के तो नहीं देख रहे हैं। क्या हम इजराइलियों की तरह तो नहीं कुड़कुड़ा रहे कि हम मिस्र में अच्छे थे, वहां हमें अच्छा भोजन मिल जाता था, वहां भले से हमें प्रताड़ना झेलनी पड़ती थी लेकिन हम खुश थे, हमें सारी चीजें अवेलेबल हो जाती थी। क्या हम उनकी तरह तो नहीं कर रहे हैं कि हम प्रभु में आने से पहले बहुत खुश थे, हमें इतना ज्यादा, अ, इतना ज्यादा चीजों में डिसीजन नहीं लेना पड़ता था कि नहीं मुझे ये करना है, मैं ये कर सकता हूँ, मैं ये नहीं कर सकता, मैं यहाँ जा सकता हूँ, मैं वहां नहीं जा सकता। ये हमारा चॉइस होता है। क्या हम ये तो नहीं सोच रहे हैं? हमें आज ये अपने आप को जांचने की जरूरत है। मुझे और आपको ये बात जांचने की जरूरत है कि हम, हम अपनी पास्ट की चीजों को लेकर तो नहीं बैठे हैं कि नहीं उस समय में चीजें ज्यादा अच्छी थी। कहीं हम अभी जहाँ है उससे हम अपनी पास्ट लाइफ को कंपेयर तो नहीं कर रहे हैं कि हमारी पहले की लाइफ ज्यादा अच्छी थी एज कंपेयर टू आज। हमें सोचने की जरूरत है कहीं हम भी नमक के खंभे की तरह ना बन जाएं। हमें लूत की पत्नी की के जीवन से हमें ये बात सीखने की जरूरत है कि उन्होंने अपने उन्होंने अपने जीवन में अपनी चीजों को इतना महत्व दे दिया कि अपनी फैमिली के बारे में भी नहीं सोचा और जस्ट उन्हें मना करा तब भी उन्होंने पीछे पलट कर देख लिया। उन्होंने ये भी नहीं सोचा कि अगर मैं पीछे पलट के देख लूंगी तो मेरे हस्बैंड का क्या होगा, मेरी मेरी बेटियों का क्या होगा। क्योंकि अ, एक फैमिली होने के नाते हम सोचते हैं ना कि हम सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, हम एक दूसरे का साथ देकर हम हम एक दूसरे का ख्याल रखते हैं, हम एक दूसरे की केयर करते हैं, हम साथ मिलकर रहते हैं। लेकिन उन्होंने यहाँ पर ये भी नहीं सोचा और जस्ट उन्होंने पीछे पलट कर देखा और वो तुरंत नमक का खंभा बन गई। और उस नमक के खंभे का वर्णन यहाँ पर इसलिए है क्योंकि वो एक वो एक वेस्ट में तब्दील हो गया। उस नमक का कोई काम नहीं है, कोई भी काम नहीं। क्या उस नमक के उस उस नमक का कुछ नहीं कर सकते आप, कुछ भी नहीं कर सकते। हालेलुया। हमें भी अपने जीवन में इन बातों को ध्यान रखना है कि हमें उन चीजों को पकड़ कर नहीं बैठना है, हमें अपने जीवन में उन चीजों की ओर ध्यान नहीं लगाना है जो हमें प्रभु से दूर कर दे, जो हमें उस पाथ पर चलने से भटका दे जो हमें प्रभु की ओर ले जा रहा है। हमें उस उस पाथ पर चलना है जो हमें प्रभु की ओर लेकर जाता है। हमें भटकना नहीं है, हमें बिल्कुल नहीं भटकना है। हमें हमें इजराइलियों की तरह कुड़कुड़ाना भी नहीं है। हमें अपने पास्ट की चीजों के बारे में भी ज्यादा नहीं सोचना है, अपनी लाइफ को कंपेयर भी नहीं करना है उन चीजों से, क्योंकि आज जब हम प्रभु में हैं हम सिक्योर्ड है। जैसे कि मॉम ने सिखाया था ना कि हम 360 डिग्री कवर्ड है, एक राई के दाने की तरह प्रभु के लहू से कवर्ड है।
हमें इस बात को हमेशा हमारे लाइफ की हर एक परिस्थिति में याद रखना है, चाहे वो हेल्थ इशू हो, चाहे वो फाइनेंशियल इशू हो, चाहे कोई भी बात हो, हमें हमें इस बात को हमेशा ध्यान रखना है कि हम प्रभु के लहू से हर वक्त सिक्योर्ड है। हमें कुछ नहीं हो सकता, हमें कुछ भी नहीं होगा। जैसे यहाँ लूत का, लूत की फैमिली की सिचुएशन, लूत और उसकी बेटियाँ बच गए, लेकिन सिर्फ उसकी वाइफ नहीं बच पाई। उसकी वाइफ के डिसीजन के कारण वो नहीं बच पाई। आज हमें ध्यान रखने की जरूरत है कि हम क्या कर रहे हैं, हम प्रभु में क्या डिसाइड कर रहे हैं, हम प्रभु में क्या सोच रहे हैं, क्या डिसाइड कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। बहुत जरूरी है, हमारे एक्शंस बहुत मैटर करते हैं। आज मैं यही आप लोगों से कहना चाहती थी कि हमें कभी भी अपनी लाइफ में किसी भी सिचुएशन में पीछे की ओर मुड़कर नहीं देखना है, चाहे सिचुएशन कितनी भी टफ क्यों ना हो। प्रभु हर सिचुएशन में हमारे साथ खड़े हैं। क्या लूत के साथ नहीं खड़े थे? लूत के लिए तो पूरे दूत ही भेज दिए थे ना, और वो दूत ऐसे भी नहीं भेज के इंस्ट्रक्शन भी नहीं दिया, उन दूतों ने हाथ पकड़ के उस सिटी से बाहर निकाल दिया। और हम क्या लेंगे यदि हम इजरायलियों के विषय में देखें, इजरायली भी कुड़कुड़ाते रहे, लेकिन वो ये भूल गए कि प्रभु जो लाल सागर को उनके लिए दो पार्ट कर सकते हैं, प्रभु जो स्वर्ग से मन्ना बरसा सकते हैं, वो कुछ भी कर सकते थे उनके लिए। फिर भी वो ऐसी चीजें, कितनी अद्भुत चीजें ना, इजरायली रोज, इजरायली रोज आराधना करते थे, उनके पास और कोई काम नहीं था, उनको चलते जाना था उस कनान देश की जर्नी पर और आराधना करते जाना था। खाना भी बनाने का कोई टेंशन नहीं था, मन्ना बरसता था ऊपर से। लेकिन वो स्टिल कुड़कुड़ाते थे कि वहाँ मटन खाने मिलता था, वहाँ नॉनवेज खाने मिलता था, वहाँ अच्छे अच्छे पकवान खाने मिलते थे। वैल्यू नहीं करी उस बात की। वैसे ही लूत की वाइफ ने भी वैल्यू नहीं करी इस चीज की कि दूत हाथ पकड़ के बाहर निकाल के गए परमेश्वर के। अगर वो यहाँ पे ये चीज डिसाइड नहीं करती, आगे कितनी अच्छी बातें परमेश्वर उसके लिए रखते, लेकिन उसने अपनी लाइफ को यहीं एंड कर दिया। आज हमें सोचने की जरूरत है कि हम भी उस नमक के खंबे बनने वाले कार्य तो नहीं कर रहे हैं। हमें भी उस वेस्टेज की तरह नहीं बनना है, हमें प्रभु में मजबूत बनना है, प्रभु के लिए एक मजबूत खंबे की तरह बनना है, नमक का खंबा नहीं बनना है। हालेलुया। आज का वचन यही था, हम कभी भी अपनी लाइफ में पीछे मुड़कर ना देखें, हमेशा आगे की ओर अग्रसर रहे, हमेशा आगे की ब्लेसिंग की ओर देखें। क्योंकि जब हम पीछे पलट जाते हैं ना, जब भी हम पीछे पलटते हैं, आप हमेशा देखते होंगे, जब भी हम पीछे की ओर मुड़ जाते हैं तो हमें आगे क्या चल रहा है पता नहीं चलता। मैं एक, मैं एक बात शेयर करना चाहूँगी कि मैंने एक इंटरव्यू दिया था और उस इंटरव्यू में मुझसे पूछा था कि, अ, आप बताइए आपके बैक साइड की वॉल का क्या कलर है। और लिटरली उसको एक स्मार्टली आंसर करना था कि सर जो आपके सामने की वॉल का है वही मेरे बैक साइड की वॉल का कलर है, लेकिन मुझे नहीं दिख रहा था कि वो कलर क्या है। वैसे ही हमें नहीं दिखता है जब हम पीछे मुड़ जाते हैं या हम एक तरफ मुड़े हुए होते हैं, हमें आगे क्या चल रहा है नहीं दिखाई देता है। यदि हम अपनी लाइफ में प्रभु की बातों को देखना चाहते हैं, हमें पीछे की बातों को छोड़ना होगा, हमें पीछे की लाइफ को छोड़ना होगा। हालेलुया। हमें सच में पीछे की लाइफ को छोड़कर आगे बढ़ना है, इसलिए आगे की ब्लेसिंग की ओर ध्यान दीजिए। प्रभु आप सबको बहुत आशीषित करे और मैं आशा करती हूँ आज के वर्ड ने आप सभी से बात करी होगी। प्रभु मैं आप सभी को जय मसीह की, शालोम।